और दूस तरफ एक और बड़ी खबर आपको बता दे नव निर्वाचित विधायक ये शोदा वर्मा आज शपत लेने वाली हैं नव निर्वाचित विधायक ये शोदा वर्मा जिन्होंने खेरागर में जीत हासिल की है आज उनका शपत ग्रहंट समारों होनी जा रहा है और अधिक चर्चेस पर हम करेंगे सहयों की कुलेशर पांडे लगातार मरसत लाइफ बने हुए कुलेशर क्या कुछ जानकारी इस शपत ग्रहंट समारों से जुड़ी ली बड़ी बहुमत से जो है कॉंग्रेस की प्रत्यासी असुदा वर्मा खेरागर से जीत कर आए थी करीब 20,000 वोट से शुदा वर्मा जीत कर रही तो कहीं ने कहीं कॉंग्रेस पार्टी जो है भव्य रूप से तो नहीं लेकि निश्ची तोर पर विधान सभा में आज सभात ग्रहंट समारों रखा गया है साड़े ग्यारा बज़े का सभान इधालत किया गया है विधान सभा अध्यक चरंदा महन जो है सभात दिलेंगे साथ ही मुक्यमंत्री ओपेजबगल से तमाम मंत्री भी सामय लेंगे निश्ची तोर पर कहीं न कहीं के एक कॉंग्रेस के लिए बड़े उपलब्दी है सड़ज़ सिट के साथ कॉंग्रेस पार्टी चटिस गड़ में पुड़ बहुमा से जीत कर आए थी चार उप चुनाओं जीतने के बाद अब कॉंग्रेस के सीट लगातार बढ़ रही है और कॉंग्रेस पार्टी यही चाहेगी कि आने वाला 2030 विदान से पार चुनाओं है उसमें भी हम बड़ी पहुमा से जीत कर आए और आज निश्चीत तोर पर जो नो निर्वाचीत विधाया का यसुदा वर्मा कहीं न कहीं कॉंग्रेस पार्टी को उम्मित हम जीतेंगे बाउजू कुसके जो है महनत करने में कोई भी कसर कॉंग्रेस पार्टी नहीं चोड़ा और उसी का परिणाम है कि पीस हजार के लीट के साथ यसुदा वर्मा का खेरागर से जीती और आज सपत को लेने वाली चले आनि की काफी खास देने आज शोदा वर्मा के लिए शुक्रिया को लेश और आपका इस पुरी जानकारी के लिए विधानसबा में अध्रेक्षि चरंदास पहन तुने शपत दिलाएंगे साड़े ग्यारा बचे विधानसबा में शपत ग्रहिन समारो रखा गया है